हाय, आज हम बात करेंगे ऑपरेंट कंडीशनिंग की। ये थ्योरी बी एफ स्किनर द्वारा दी गई है। इस थ्योरी में ये बताया गया है, मानना है कि अगर हम एनवायरनमेंट चेंज कर दें तो हम इंडिविजुअल को भी चेंज कर पाते हैं। यानी कि अगर हम एनवायरनमेंट को मैनिपुलेट कर दें, चेंज कर दें कंट्रोल वे में, तो इंडिविजुअल के बिहेवियर में भी चेंज लाया जा सकता है, उसको भी मैनिपुलेट किया जा सकता है। अब ये थॉर्नडाइक से अलग क्या है, इसकी डेफिनेशन में आपको पता लग जाएगा। It is a learning process in which the response which follows a stimuli, उल्टा है, थॉर्नडाइक में पहले स्टिमुलाई होता था और फिर रिस्पॉन्स आता था, यहाँ पर क्या है, रिस्पॉन्स पहले है। A learning process in which the response which follows a stimuli determine whether the behavior will be repeated or not. यानी कि पहले रिस्पॉन्स किया जाएगा, लिया जाएगा, उसके बाद एक स्टिमुलाई दिया जाएगा और उस हिसाब से ट्रेंड होगा, लर्निंग होगी कि वो बिहेवियर रिपीट होगा या नहीं। जैसे आपने यहाँ फिगर में ध्यान देना है, यहाँ पर इसे बोलते हैं स्किनर बॉक्स, जो उन्होंने यूज़ किया। जैसे थॉर्नडाइक का cat in the puzzle box वाला एक्सपेरिमेंट था, तो इन्होंने स्टार्टिंग में पिजन्स एंड रैट्स इनके साथ एक्सपेरिमेंट किए। यहाँ एक जो रैट है, यहाँ पर एक उसको एक लीवर दिया हुआ है, आप देख रहे हैं फिगर में, उसको हाथ से प्रेस कर रहा है। अगर वो प्रेस करता है इस लीवर को तो उसको यहाँ पर एक फूड जो है वो डिलीवर हो जाता है एक बॉक्स में और वो उसको खा लेता है। तो स्किनर क्या करते थे, उसको थोड़ा सा भूखा रखते थे, या, पिजन हो या रैट हो, जिससे उनको ऑटोमेटिकली वो ड्राइव हो कुछ करने का। तो पहले तो रैंडम मूवमेंट होंगे जिस तरह से हमारे थॉर्नडाइक एक्सपेरिमेंट में होती थी। फिर क्या होगा, बाय चांस वो वहाँ पे प्रेस कर देगा लीवर को और उसे फूड डिलीवर हो जाएगा। तो first what he did, he did a response, और उसके बाद वो बिहेवियर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, तो उससे क्या हुआ, वो उसके पास फूड आ जाता है, तो वो रिपीट करेगा उसको, उस बिहेवियर को, because now he knows this response के कारण जो मैं दे रहा हूँ लिवर को प्रेस करने का, उसको ऑपरेट करने से, that is why operant conditioning बोला जाता है इसको, उसके कारण मुझे एक जो है, अ, अ, जो फूड है वो डिलीवर हो रहा है, तो वो it will repeat that. अब यही सोचिए, अगर उस, उस लीवर को दबाने से जहाँ पर ये खड़ा हुआ है चूहा, जहाँ इसका जो फ्लोर है इसमें करंट आ जाए, तो will he repeat it? No. तो इसीलिए जो स्टिमुलाई रिस्पॉन्स के बाद आता है वो डिटरमाइन करता है whether the behaviour will be repeated और नॉट।
जो रेनफोर्स्ड बिहेवियर होगा वो रिपीट किया जाएगा और जो पनिशमेंट होगी वो रिपीट नहीं किया जाएगा। फॉर एग्जांपल दो लीवर है, एक लीवर से अगर इलेक्ट्रिसिटी आ जाती है फ्लोर पे तो वो रैट प्रेस नहीं करेगा, दूसरे लीवर से अगर प्रेस करने से फूड आ जाता है तो इट विल रिपीट. इसे रेनफोर्स बोलते हैं। रेनफोर्समेंट जो होती है दो तरह की हो सकती है, या तो पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट और नेगेटिव रिस्पॉन्स रीइंफोर्समेंट। ये काफ़ी चर्चा रहती है, तो इसको समझ लेते हैं। What do you mean by positive reinforcement. Positive का मतलब जो पैलेट वाला एग्जांपल है, फूड पैलेट का, यानी कि वो प्रेस कर रहा है लीवर और वो वहाँ पर क्या हो रहा है, उसको फूड पैलेट हो रहा है, that is we call positive reinforcement. पर एक और तरह से हम रीइंफोर्समेंट कर सकते हैं, लर्निंग करवा सकते हैं इसको। या फॉर एग्जांपल थोड़े टाइम पहले यहाँ पर एक लाइट जलती है, लाइट जलने के बाद थोड़े टाइम बाद ही फ्लोर पे क्या है, थोड़ा सा इलेक्ट्रिक शॉक आ जाता है। तो रैट क्या करेगा, अगेन द रैंडम मूवमेंट, और वो he will press the lever, और जैसे ही लीवर प्रेस होता है वो करंट चले जाता है। तो वी आर रीइंफोर्सिंग इट, हम उसको ये करने को ट्रेन कर रहे हैं, but this time we are giving negative reinforcement. Starting में स्किनर ने कंटिन्यूअस रीइंफोर्समेंट शेड्यूल रखा, यानी कि जैसे ही लीवर प्रेस किया, in a case of for example यहाँ पे पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट में तो पैलेट आ जाता है। उसके बाद उन्होंने इस पर एक्सपेरिमेंट किया और इसको थोड़ा सा पार्शियली कंटिन्यू रखा पर, और उसके हिसाब से उनका जो बिहेवियर था उसको रीड किया। ये काफ़ी हद तक अगर आप देखें हमारे स्कूल कॉलेजेस में भी ऑपरेटिंग कंडीशन होती है। जब कोई बच्चा अच्छा काम करता है हम उसे क्या है एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स वेरी गुड लिख के देते हैं, और जब वो गलत काम करता है कोई तो उसे डांट पड़ती है। व्हाट वी आर डूइंग, एक तरह से उसको ट्रेन ही कर रहे हैं। तो वो बच्चा लिंक समझ रहा है, if I do this then this will happen, so I should not do this, if I do this then this will happen and that is I what I want. तो पॉजिटिव एंड नेगेटिव रीइंफोर्समेंट्स हमारे एजुकेशन में भी, स्कूल्स में भी ट्रांसफ़र हो चुकी है। और जिस तरह से चूहे और पिजन्स पे जिस जो थ्योरी लगाई गई थी लर्निंग की, वो इन द सेंस ह्यूमंस में भी, स्कूल्स में भी अवेलेबल है, जो हम आमतौर पर देखते हैं।